Hello students, welcome you all in our online learning platform. मैं अमित आपको पढ़ाने जा रहा हूँ अर्थसास्त्र. इस lecture में हम लोग जानेंगे कि अर्थसास्त्र में हमें पढ़ना क्या है जो आपके exam के point of view से बहुत ही ज़्यादा important है. किसी भी subject को अगर आपको बारी की से समझना है तो उसका syllabus जानना आपके लिए बहुत ही महत्पूर हो जाता है. उसी क्रम में हम लोग आज जानेंगे कि economics का क्या syllabus है जो आपके इंटरेंस exam के लिए बहुत ही ज़्यादा important है. मैं आपको बता दू कि यहाँ series bilingual है अर्थाच जो study material आपको हिंदी में provide कराया जाएगा वही study material आपको इंगलिस में भी provide कराया जाएगा. तो चलिए देखते हैं कि हम economics के syllabus में क्या क्या पढ़ने वाले हैं आपके इंटरेंस के point of view से जो important है. तो सबसे पहले हम पढ़ेंगे intro यानि introduction सबसे पहले हम introduction पढ़ेंगे economics का कि economics क्या है इसको कितने प्रकार से हम विभाजित कर सकते हैं यानि उसके परिचे के बारे में हम बात करेंगे उसकी प्रिष्ट भूमी के बारे में बात करेंगे. then हम move करेंगे उसके standard chapter के और जिसका नाम है economic development अर्थात आर्थिक new gen इसके बारे में हम बात करेंगे सबसे important topic है economics का इसलिए हमने इसे चार sections में divide किया है क्योंकि इसे हम चार sections में divide करके पढ़ेंगे तो हमें जल्दी आद होगा आसानी होगी अर क्योंकि यहां से question सबसे ज़्यादा ऊटतें इसलिए हमने इसे चार sections में divide किया है सबसे पहले हम पढ़ेंगे planning commission के बारे में then हम लोग पढ़ेंगे five year plans के बारे में क्योंकि planning commission ही five year plans को regulate करता था अर्थात पंच वर्श ही इजसराओं के बारे में पढ़ेंगे उसके बाद क्या हुआ Planning Commission को Abolist कर दिया गया मिटा दिया गया उसके स्थान पर आये नीतियाओ इसलिए नीतियाओ हमारे लिए बहुत ही ज़्यादा important हो जाता है हम पढ़ेंगे नीतियाओ के बारे में कि नीतियाओ क्या है इसको कैसे योजनाओं को अब बनाता है लागो करता है उसके बाद हम पढ़ेंगे मॉडल्स के बारे में अगर किसी भी योजना को लागो करना होता है तो सबसे पहले उसके लिए एक मॉडल बनता है एक योजना बनती है कि मॉडल तयार किया जाता कि योजना को कैसे पांच साल तक चलाना है, किस छेत्र को ज्यादा लाफ देना है, किस छेत्र को कम लाफ देना है, और द्योगिक छेत्र को लाफ देना है, कि किर्सी छेत्र को लाफ देना है, इन ही को models कहते थे, तो पहले models बनते थे, अभी भी बनते हैं योजनाओं को regulate करने के लिए, तो जो बुद्धिजी भी लोग थे जो उस छेत्र विसेश के लोग थे जो अर्थसास्त्री थे उनके द्वारा जो मॉडल्स बनाएगे उनको हम पढ़ेंगे जिन में सबसे प्रमुक आ जाते हैं नहरू महालनोविश ये आ जाते हैं उसके बाद गांधी आ जाते हैं गांधियन मॉ रहेंगे अपनी देश की आए के बारे में अपनी देश की राष्टी आए के बारे में कि सकल घरी उत्पात क्या होता है सकल राष्टी उत्पात क्या होता है प्रतिव्यक्ति आए क्या होता है इसको कैसे निकालते हैं इसको निकालने के कौन-कौन से तरीके हैं इन सब क्या अध्यन हम national income में करेंगे राश्टी आय में करेंगे यहां से questions पूछे जाते हैं कि राश्टी आय कैसे निकाली जाते हैं यहां से questions जरूर उटते हैं। उसके बाद हम लोग बात करेंगे बजट के बारे में, बजट का इतिहास क्या रहा है, बजट कहां पेस किया जाता है, कैसे होता है, बजट के बारे में हम लोग सारी चीजे डिसकस करेंगे, उसके बाद हम लोग डिसकस करेंगे इंडियन एगरी कल्चर, इंडियन एगरी कल् में जो economics के point of view से important है उसके बाद हम लोग आज कल की जो जो लंत समस्य है employment employment जो लंत समस्य है इसी वज़ा से यह topic बहुत ही ज्यादा important हो जाता है तो हम लोग पढ़ेंगे employment programs जो employment programs निकले हैं अस्ता उनके बारे में हम लोग पढ़ेंगे जैसे green regulation 20 point programs इन सब के बारे में हम employment programs में study करेंगे उसके बाद हम मूब करेंगे important act की तरफ वो है employment guarantee act employment guarantee act को हम लोग पढ़ेंगे रोजगार guarantee अधनियम को हम लोग उसके बाद साथवे chapter में पढ़ेंगे उसके बाद हम मूब करेंगे rural area में यानि नाबार्ड नाबार्ड एक संस्था है जो rent provide करवाती है क्रिसिकों को तो नाबार्ड के बारे में पढ़ेंगे इसलिए नाबार्ड बहुत ही ज़्यादा important हो जाएगा आपके point of view से इसकी स्थापना और commission से बहुत ज़्यादा questions आते हैं तो नाबार्ड के बारे में मैं आपको यह कैसे loan देता है इसके बारे में मैं आपको पूरी तरीके से पढ़ाऊंगा उसके बाद थमूब करेंगे बैंकिंग सिस्टम की तरब हमारे देश की banking प्रणाली क्या है कैसे regulate होता है कौनसी bank किसको नियंत्रिद करती है कौनसी bank सरकारी है कौन सी private है banking का जितने भी systems है banking की जितनी भी प्रणालिया है उनके बारे में हम अध्यन करेंगी हमारे देश की central bank कौन सा है जैसे RBI के बारे में हो गया SBI के बारे में हो गया इन सभी बैंकों के बारे में मुद्राओं के बारे में कि बैंकों में कौन सी मुद्राओं चलती हैं कौन सी किस प्रकार की हैं इन सभी के बारे में हम banking प्रणाली में अध्यन करेंगे बहुत ही बिस्तार से उसके बाद सबसे ज़्यादा questions यहां से एक दो questions उठने के chances रहते हैं type of taxes यानि आप से पूछ लेगा कि कौन सा इसमें से indirect tax है कौन सा इसमें से direct tax है तो हमें पढ़ना सबसे ज़्यादा important हो जाएगा type of taxes यानि करो के प्रकार यह पढ़ना हमारे लिए बहुत ही ज़्यादा important हो जाएगा कि tax कितने प्रकार के होते हैं और कौन कौन से tax किस किस category में आते हैं उनको categorize करना बहुत ही ज़्यादा important हो जाएगा जैसे कौन से tax राज्य सरकार लेती है state government लेती है कौन से tax center लेती है अर्थात केंदर सरकार लेती है और कौन से direct taxes हैं, कौन से indirect taxes हैं, इनके बारे में पढ़ना बहुत ही ज़्यादा important हो जाएगा उसके बाद, उसके बाद कहीं से questions उठते हैं, बहुत ज्यादा तुवो commission से उठते हैं, अर्थात जो आयोग बनते हैं, उनसे बहुत ज्यादा questions उ पूछ लेगा तो कमीशन्स हमारे लिए बहुत ही जादा इंपॉर्टेंट होते हैं बहुत ही जादा माइने रखते हैं तो जितने भी इंपॉर्टेंट कमीशन्स हैं उनको मैं आपको विस्तार से पढ़ाऊंगा उसके बाद हम लोग पढ़ेंगे इंडरस्टियल पॉलिसी अर्थात ओद्योगिक नीती ओद्योग नीत आज तक कितनी निकल चुकी हैं किनकी क्या विसेश्ता थी इन सभी के बारे में हम पढ़ेंगे industrial policy में कि अद्योगनीती क्या है कब-कब ये जारी हुई नई अद्योगनीती क्या आई इसकी क्या विसेश्थाई है क्योंकि सबसे जादा questions उड़ते हैं वो नई अद्योगनीती से उड़ते हैं नियू industrial policy से उड़ते हैं उसके बाद सबसे important topic वो है GST, GST से कहीं न कहीं एक question बनने के chances रहते हैं क्योंकि GST बहुत ही important topic है और यहां हम पढ़ेंगे GST के कितने प्रकार होते हैं, GST किन-किन वस्तों पे apply होती है कितने percent apply होती है, GST का पूरा इतिहास हम लोग पढ़ेंगे कि किस देश में सबसे पहले आई, अपने देश में कितने साल बाद लगी, किस राजी में पहले GST अपलाई हुई, किस राजी में सबसे बाद में हुई इन सभी facts को हम GST में पढ़ेंगे, उसके बाद आज आएंगे हम लोग last में बीवित पर, बीवित में हम लोग उन पॉइंटों additional points को पढ़ेंगे, यानि वो points जो exam मतलब ठोस points होते हैं, उनको पढ़ेंगे, जिनसे exam में questions पूछे जाते हैं जैसे जर्नल awareness में बीवित का point होता है, static gk का point होता है, वैसे ही किसी भी subject में बीवित उसी का काम करता है, यानि यहां से questions उठने के chances होते हैं, तो बीवित में हम लोग बात करेंगे उन additional points की जो बहुत ही जादा exam के point of view से important है, तो यह economics का syllabus है, इसी syllabus को हम लोग पढ़ेंगे lectures के माध्यम से, यह सारा syllabus क्रमबध तरीके से complete हो जाने पर आपके लिए कुछ MCQ questions आएंगे, जो आपकी तयारी को अलग ले देंगे, तो यह सारा syllabus पहले हम लोग complete करेंगे, अच्छी से पढ़ेंगे, सारे topics जो 14 topics हैं, इनको बहुत ही अच्छे से और बारीकी से हम लोग प आए तो उसे आप suggest कर सकते हैं कि हमारा online learning platform join करने के लिए, इसे ज्यादा से ज्यादा join करें, ताकि ज्यादा से ज्यादा लोग इस entrance को crack कर सकें